Good morning all of you. तो आप लोग प्लीज हेडिंग लगाइए Futures and Options, ठीक है। तो जैसे Futures and Options में सबसे पहले हम लोग एक बार प्राइमरी मार्केट के बारे में समझते हैं, ठीक है। तो जैसे क्या होता है, सबसे पहले जैसे मान लो एक सोल प्रोप्राइटर कंपनी होता है, ठीक है, सोल प्रोप्राइटर कंपनी होता है। तो सोल प्रोप्राइटर कंपनी पहले अपना बिजनेस को ग्रो करता है, स्केल करता है। जैसे मान लो सोल प्रोप्राइटर कंपनी का जो मालिक है उसका पांच करोड़ का पूंजी लगाया हुआ है, ठीक है। अब वो चाहता है कि वो मल्टी एक्सपेंशन करे, मतलब अब उसको फंडिंग का दरकार है। तो अब जैसे मान लो फंडिंग के लिए उसको चाहिए पचास करोड़, आज अगर फ्रेंड्स एंड रिलेटिव से भी मांगेगा तो उसको पांच करोड़, दो करोड़ कुछ इतना के आसपास मिल जाना चाहिए, राइट। बट अगर मान लो पचास करोड़ चाहिए तो उसको इक्विटी के थ्रू रेस करना पड़ेगा, ठीक है ना। सो इक्विटी के थ्रू रेस करने के लिए सबसे पहले वो कंपनी अपना आईपीओ लाता है, जिसको हम लोग बोलते हैं इनिशियल पब्लिक ऑफर। वो कंपनी अपना आईपीओ लाता है जिसको हम लोग बोलते हैं इनिशियल पब्लिक ऑफर। तो आईपीओ में क्या होता है, कंपनी का जो शेयर्स है वो बेसिकली लिस्ट हो जाता है, राइट। अब इसके बाद में अगर कंपनी जैसे मान लो टॉप फिफ्टी कंपनीज है तो उसमें क्या होता है, Futures and Options में भी ट्रेडिंग होता है, ठीक है। अब जैसे मान लो इक्विटी में ट्रेड नहीं करके अगर कोई Futures में ट्रेड करता है तो उसमें क्या फर्क है, ध्यान देना। जैसे इंडिया में क्या होता है, मैं पूरा प्रैक्टिकल तुम लोग को बता रहा हूँ, ठीक है, जो एग्जाम में जैसे आता है। अब जैसे क्या होता है, इंडिया में मोटा मोटी एक लॉट, एक लॉट जो होता है उसका वैल्यू होता है दस लाख रुपया, ठीक है। एक लॉट का जो वैल्यू होता है मोटा मोटी दस लाख रुपए के आसपास होता है, ठीक है। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल हम लोग आईटीसी का बात करें, ठीक है, तो आईटीसी शेयर चल रहा है तुम्हारा चार सौ बीस रुपया, ठीक है। इसका जो ओल्ड लॉट था वो थर्टी टू हंड्रेड का लॉट था, बत्तीस सौ का लॉट था, ठीक है। तो तुम मल्टीप्लाई, अभी जैसे शेयर बहुत ज्यादा ऊपर चला गया है तो अब क्या हो सकता है, इसका लॉट में थोड़ा बहुत रिस्ट्रक्चरिंग हो सकता है, बट मोटा मोटी तुम देखोगे तो कोई भी इक्विटी का अगर तुम Future देखते हो या फिर तुम Index, now what is an index, जैसे इंडिया में तुम्हारा दो टाइप का Index है मेनली, एक तुम्हारा हो गया निफ्टी, ठीक है, और एक तुम्हारा हो गया सेंसेक्स, ठीक है। सेंसेक्स को अगर हम लोग हटा दें, so what is Nifty? Nifty is a collection of top fifty companies, top fifty companies, ठीक है ना, टॉप फिफ्टी कंपनीज ऑफ इंडिया, जिसमें एचडीएफसी बैंक, टीसीएस, ठीक है ना, रिलायंस इंडस्ट्रीज, ओके, ये सारी कंपनीज निफ्टी फिफ्टी का पार्ट है। बेसिकली निफ्टी फिफ्टी हम लोग के इंडियन जीडीपी का ग्रोथ का एक आ, वो है, एक Index है, बेसिकली एक बेंचमार्क है कि भाई इंडिया में अगर निफ्टी अप है 100 पॉइंट 200 पॉइंट, तो इसका मतलब क्या है कि आ, इंडिया अच्छा परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। अब जैसे एक और है बैंकिंग Index है, तो जो बैंकिंग Index है उसका नाम होता है बैंक निफ्टी, ठीक है, उसका नाम है बैंक निफ्टी, ठीक है। So what is Bank Nifty? Bank Nifty is a collection of top 12 banks, top 12 banks in India. Top 12 banks में जैसे कौन कौन से बैंक्स आ जाएंगे हमारे, हम लोग का आ जाएगा SBI bank, HDFC bank, ICICI bank, ठीक है ना, एक्सिस बैंक, ये सारे बैंक्स तुम्हारे टॉप 50 बैंक्स में आ जाएंगे, ठीक है। तो बेसिकली Futures एंड Options में कैसे होता है ध्यान देना। अब होगा क्या, अब जैसे <clears throat> तुम्हारे पास में ना पैसा नहीं है, बट तुमको एक प्राइस बिलीफ बहुत अच्छा है कि यार जो बैंक निफ्टी है, जैसे मैं बैंक निफ्टी का एग्जांपल ज्यादा करके लूंगा ये समझाने के लिए, ठीक है। तो बैंक निफ्टी का जो अभी Index चल रहा है वो तुम्हारा 44,000 चल रहा है, करंट में 44,000 चल रहा है और 25 का लॉट होता है। तो तुम जब मल्टीप्लाई करोगे तो मोटा मोटी तुम्हारा 10-11 लाख 12 लाख के आसपास आएगा। क्योंकि देखो एक्चुअल में होता क्या है, इसका ये लोग 40,000 के हिसाब से जब 25 से मल्टीप्लाई करोगे तो 10 लाख आएगा, तो वो एग्जैक्ट 10 लाख नहीं होता है, वो बेसिकली 8 से 12 लाख के रेंज में होता है। 8 से 12 लाख में तुम्हारा बेसिकली वैल्यू आता है, ठीक है। तो अब जैसे मान लो Index को तुम खरीद नहीं सकते हो, तो Index को तुम कैसे रेप्लिकेट कर सकते हो? अगर मान लो तुमको, तो तुमको बैंक निफ्टी का परसेंटेज निकालना पड़ेगा सबसे पहले। परसेंटेज कैसे, जैसे मान लो HDFC bank 30% है, एसबीआई बैंक 10% है, आईसीआईसीआई बैंक 10% है, ऐसे करके तुम्हारे पास मान लो 2 लाख रुपया है, <clears throat> तुम्हारे पास मान लो 2 लाख रुपया है, तो 2 लाख का 30% अप्रोक्सीमेटली 60,000 तुम क्या करोगे, तुम उससे HDFC bank बाय कर लोगे। 2 लाख का 10% तुम 20,000 रुपया का एसबीआई बाय कर लोगे, 20,000 का आईसीआईसीआई बैंक बाय कर लोगे, and so on. So basically you can replicate the index. यहां तक सबको ठीक है, यस और नो? यहां तक सबको ठीक है, एकदम बेसिक चल रहा है, कमेंट बॉक्स में लिखते जाना यस और नो, ठीक है। तो अब जैसे एक चीज समझना, कोई लिखो, सब लोग सो रहे हैं क्या सुबह सुबह? हाँ ना, कुछ तो लिखो, ठीक है। अब एक चीज ध्यान देना, ठीक है। तो अब जैसे मान लो अगर मेरे पास 2 लाख रुपया है, अगर मेरे पास 2 लाख रुपया है तो हम 10 लाख का तो एक्सपोजर ले नहीं सकते, हम 10 लाख का तो एक्सपोजर ले नहीं सकते। तो बेसिकली Future एंड Option वो माध्यम है जिससे बेसिकली एक ट्रेडर एक्सपोजर लेता है, बेसिकली लेवरेज लेता है, ठीक है। तो अब एक चीज समझना, अगर मान लो तुमको लग रहा है कि भाई बैंक निफ्टी अभी चल रहा है 44,000 के आसपास, ठीक है, अगर तुमको ये लगता है कि भाई बैंक निफ्टी बढ़ने वाला है, अगर तुमको ऐसा लगता है कि भाई बैंक निफ्टी बढ़ने वाला है, तो तुम क्या करेगा, ध्यान देना, तो तुम क्या करेगा, तुम एक Future बाय करेगा, एक Future बाय करेगा तो एक Future में क्या होता है, बैंक निफ्टी तुमने मान लो 44,000 में, 44,000 में 25 का लॉट है, तो तुमने एक Future बाय कर लिया, ठीक है। तो एक Future बाय करने के लिए ऐसा नहीं कि तुमको पूरा रुपया देना पड़ेगा, तुमको पूरा रुपया नहीं देना पड़ता है। तो तुमको क्या करना पड़ेगा, तुमको इसका 20 से 25% मार्जिन रखना पड़ेगा। मार्जिन क्या होता है, मार्जिन का मतलब क्या होता है, margin basically acts as a cushion against losses. जैसे मान लो तुम ये चीज बाय किया तो ये एक दिन में तो जीरो नहीं होगा, ये एक दिन में तो जीरो नहीं होगा, तो जो तुम्हारा ब्रोकर रहेगा वो तुमको बोलेगा सर आप इसका 20% मार्जिन जमा कीजिए। तो इसका 20% मोटा मोटी मान लो दो ढाई लाख के आसपास, 2 से 2.5 लाख के आसपास जो भी तुम्हारा मार्जिन आता है ये तुम जमा करेगा। तो इससे क्या होगा, अगर मान लो ये 44,000 का 42,000 होता है, ठीक है, तो 2,000 रुपए गिर गया, 2025 का लॉट मतलब तुमको कितने का नुकसान हो गया, 50,000 का नुकसान हो गया, समझा। तुम्हारा 2 लाख का इन्वेस्टमेंट में 50,000 रुपए तुम्हारा डीमैट से साफ हो जाएगा अगर तुम Futures में खेलता है तो, ठीक है। बट लोग करते हैं फिर भी, बट लोग करते हैं, क्यों करते हैं, they are speculators. Speculators का मतलब क्या होता है, वो लोग के पास में बहुत ज्यादा पैसा नहीं है, तो वो लोग Futures एंड Options में क्या करते हैं, अपना जो एक्सपोजर है, जैसे यहाँ पर क्या हुआ, अगर मान लो 20% में तुमको ट्रेड लेने दे रहे हैं, मतलब तुम क्या कर रहे हो, 5x exposure ले ले रहे हैं, जहां तुम्हारा खरीदने का औकात था। अगर तुम इक्विटी खरीदता, जैसे एक चीज समझना, अब तुम एक कंपेयर करो, अब जैसे मान लो अगर तुम इक्विटी खरीदता तो तुम क्या खरीदता, 2 लाख रुपया में तुम्हारा 60,000 रुपए का एचडीएफसी बैंक आता, बट अब तुम क्या किया, 10 लाख का एक्सपोजर ले लिया, उसका 30% करो तो तुम 3 लाख रुपए का एचडीएफसी बैंक ले लिया, समझ गया। तो तुम 5 गुना एचडीएफसी बैंक खरीद लिया, तो तुमको जब प्रॉफिट होगा तो भी 5 गुना होगा, और जब तुमको नुकसान होगा तो भी 5 गुना होगा, ठीक है। इसीलिए हम लोग का स्टॉक मार्केट वर्ल्ड में बोलते हैं future is having no future, future is having no future. सब लोग अपना Future Future में देखते हैं, but future is having no future. समझा ये चीज? अब जैसे समझो, सुनते जाओ और आगे। अब यही मान लो तुम्हारा प्राइस बिलीफ था कि ये बढ़ेगा, तो तुम 44,000 में बाई किया, ये तुम्हारा बैंक निफ्टी में बता रहा हूं, एक दिन में इसका 5% का मूवमेंट है एवरेज में, तो 44,000 का 5% मतलब समझ रहा है, 44,000 का 5% मतलब एक बार 40,000 भी पकड़ेगा तो 40,000 का 5% होता है 2,000 पॉइंट का मूवमेंट। अगर मार्केट में विक्स, इंडिया में वोलेटिलिटी कैसे मेजर होता है, विक्स से, ठीक है, ये वोलेटिलिटी Index है। हम लोग ने ब्लैक स्कोल्स में पढ़ा होगा इंप्लाइड वोलेटिलिटी के बारे में। अब जैसे मान लो तुमको सारा शेयर प्राइसेस वगैरह सब पता होगा, मार्केट में कितना वोलेटिलिटी है ये डिपेंड करता है ग्लोबल इकोनॉमिक सिनेरियो में। अगर मान लो पार्लियामेंट में कोई स्पीच आने वाला है, या फिर कोई वॉर वगैरह चल रहा है, या फिर कोई ट्रेड सैंक्शंस वगैरह लग रहे हैं, oil prices, GDP, interest rate, inflation, ठीक है ना, तो ये सब सब कोई अनएम्प्लॉयमेंट का डेटा आने वाला है, ठीक है ना, तो वो सब सब चीज से ही विक्स, ये विक्स इंपैक्ट होता है, ठीक है। अब जैसे मान लो 2000 पॉइंट का ऊपर नीचे करना बैंक निफ्टी के लिए आम बात है, मतलब 5% is very normal, ठीक है। तो अब जैसे मान लो तुम 44,000 में खरीदा और तुम्हारा दाम हो गया 46,000, तो तुमको 2,000 रुपए का फायदा हो जाएगा। तो दो हजार इंटू दो हजार इंटू पच्चीस का लॉट मतलब तुमको 50,000 रुपए का फायदा हो गया। तो इससे क्या होगा, तुम्हारा जो डीमैट अकाउंट था उसमें तुम्हारा 50,000 रुपए जुड़ जाएगा, समझा। इसलिए बोलते हैं futures are mark to market. Futures are mark to market मतलब डे एंड पे जो भी Future का वैल्यू होगा उसके हिसाब से तुम्हारा मार्जिन अकाउंट रिफ्लेक्ट करेगा, समझा। तुम्हारा, अ, basically unrealised profit and loss में वो चीज दिखाएगा। अब जैसे मान लो जो ब्रोकर होगा या फिर जो स्टॉक एक्सचेंज होगा, जो क्लियरिंग हाउस होगा, वो किस तरीके से, अ, अपने आप को प्रोटेक्ट रखेगा, क्योंकि अगर मान लो तुम Future खरीद रहे हैं तो कोई Future बेच रहे तभी ना तुम Future खरीद पा रहे हैं, ठीक है। तो वो लोग मार्जिन तुमसे रखवाते हैं, वो लोग तुमसे मार्जिन रखवाते हैं, ठीक है। तो वो लोग ये जो तुमसे मार्जिन रखवा रहे हैं, अगर मान लो तुमको नुकसान पे नुकसान हो जा रहा है, अब तुम्हारा नेट बेसिकली एक होता है ना नेट लॉस, तुम्हारा नेट लॉस चला गया 1 लाख रुपया। अब वो लोग को लग रहा है भाई अब खतरा है, अब खतरा है, तो वो लोग तुमको क्या करेंगे, एक मार्जिन कॉल करेंगे, बोलेंगे आपका देखिए आपका ट्रेड हम स्क्वायर ऑफ कर देंगे, नहीं तो फिर आप क्या करिए, आप अपना जो ओरिजिनल मार्जिन था मान लो 2,25,000, तो बोलेगा 2,25,000 रुपया आप अपना रिप्लेस कीजिए वरना हम आपका ट्रेड स्क्वायर ऑफ कर देंगे, ठीक है। तो समझा ये चीज को, यहां तक समझा। अब जैसे मान लो Future लॉन्ग है, ठीक है, अब जैसे मान लो यही मान लो तुम एक Future बेचा है, तुम निफ्टी का एक Future बेचा है, अभी जैसे मान लो निफ्टी चल रहा है 18,400 के आसपास, ठीक है, ये तुम्हारा निफ्टी का लेवल है। तो निफ्टी अगर चल रहा है 18,400 और तुम एक Future बेचा है, तुम Future बेचा है 18,450 में। Future बेसिकली क्या होता है, Future का जो एक्सपायरी होता है, अभी जैसे तुम्हारा कौन सा महीना चल रहा है, मई का महीना चल रहा है, ठीक है, तो अभी तुमको मिलेगा May end, May end, June end and July end का तुमको मिलेगा, 3 महीने का मिलेगा। मई एंड का दाम थोड़ा ज्यादा होगा, जून एंड का उससे ज्यादा और जुलाई एंड का उससे ज्यादा। Future बेसिकली क्या है, बेसिकली एक एक्सपेक्टेशन है कि आज का दाम इतना चल रहा है तो Future में कितना चल सकता है, आज का दाम इतना चल रहा है तो Future में कितना चल सकता है, ठीक है ना। तो वो बेसिकली Future का दाम आता है, ठीक है। अब अगर मान लो तुम एक Future बेचा है 18,450 में, तुम बेचा है मई एंड का, समझ गया, मई एंड का तुम बेचा है। अब एक चीज समझना, थर्सडे को एक्सपायरी होता है, मंथ का जो थर्सडे होता है ना, लास्ट थर्सडे को एक्सपायरी होता है, ठीक है। अब आप जैसे मान लो 18,450, अब एक्सपायरी वाले दिन दाम हो गया है 18,300, ठीक है ना। निफ्टी में लॉट साइज होता है 50 का, निफ्टी में तुम्हारा लॉट साइज होता है 50 का, तो अब यहाँ पर क्या होगा, 150 रुपए गिरा, और तुम तो वही बोल रहा था ना Future बेचा है, तुम इस रेट पे सेल कर दिया है, अब जब नीचे गिरेगा तो तुम बाय कर लेगा, तो तुम बाय कितना में कर रहा है, 18,300 में, तो तुमको डेढ़ सौ इंटू डेढ़ सौ इंटू पचास, तो तुमको डेढ़ सौ इंटू पचास का पूरा फायदा हो गया, समझ गया, डेढ़ सौ इंटू पचास का तुमको पूरा फायदा हो गया, तो तुमको 7,500 रुपए का प्रॉफिट हो गया, समझ गया। तो ये बेसिकली Future बाय सेल जो होता है ये एक स्पेकुलेशन के पर्सपेक्टिव से होता है। और दूसरा होता है कि भाई जैसे मान लो आ, तुमको डर लग रहा है, अब जैसे मान लो तुमको अभी तुम्हारे पास में पैसा नहीं है, ठीक है, तुमको लगता है कि भाई अगला महीना मेरे पास में 20 लाख रुपया आएगा, ठीक है, हमको उससे आईटीसी का शेयर खरीदना है, तो अगला महीना तुम्हारे पास जब 20 लाख रुपए आएगा, लेकिन अभी तो आईटीसी का भाव बहुत तेजी से ऊपर नीचे कर रहा है, तो तुमको लग रहा है यार अगर मेरा भाव निकल जाएगा तो मेरे को नुकसान हो जाएगा, ठीक है ना। तो तुम क्या करता है आज का रेट में लॉक कर सकता है। अगर मान लो तुमको 20 लाख का माल उठाना है तो तुम उसका 20% मतलब 4 लाख रुपए तुम मार्जिन डाल के तुम दो लॉट Future बाय कर सकता है, तुम दो Future प्लस कर सकता है। जैसे मान लो मोटा मोटी 430 रुपया में तुम दो लॉट Future बाय कर लिया। अब जैसे क्या होगा, रोल ओवर का कॉन्सेप्ट समझना। रोल ओवर का कॉन्सेप्ट क्या बोलता है, तुम दो Future बाय किया 430 में, तुम दो Future बाय किया 430 में, ठीक है। अब इसका मतलब समझना। अब जैसे मान लो एक महीना बाद जब पैसा आएगा, तुम बोला भाई मेरे को Future ऑप्शन में फटका नहीं करना है, एक महीना बाद जब मेरे पास पैसा आएगा हम Future का जो भी भाव होगा उसको काट के हम उस भाव में दो बीस लाख रुपए का इक्विटी खरीदेंगे, क्योंकि हमको उतना ज्यादा फ्लक्चुएशन नहीं चाहिए, समझ गया। तो तुम जैसे मान लो फॉर एग्जाम्पल अब जब तुम्हारे पास पैसा आ गया तुम उसको डीमैट में डाल दिया, उस दिन का भाव चल रहा था, उस दिन का भाव चल रहा था चार सौ दस रुपया, चार सौ दस रुपया, तुम तो एस प्लस किया चार सौ तीस में, अब भाव क्या चल रहा है चार सौ दस रुपया, तो तुम इसको माइनस करेगा तो तुमको बीस रुपया, बीस रुपया, बीस रुपया का तुमको नुकसान है, और दो लॉट, समझ गया, बीस रुपया का तुमको नुकसान है, जस्ट होल्ड ऑन, या सो बीस रुपए का तुमको नुकसान है, और मान लेते एक बार के लिए बत्तीस सौ का लॉट है, ठीक है, तो दो लॉट में कितना हो जाएगा छह हजार चार सौ, तो छह हजार चार सौ शेयर में तुमको बीस रुपए का नुकसान हो गया। बट अब मान लो अगर तुम चार सौ दस में काटा है तो मेच्योरिटी पे F is equal to S, F is equal to S मतलब Future का जो दाम होगा और शेयर प्राइस का जो दाम होगा एकदम पूरा सेम होगा, ठीक है ना। तो तुमको बीस रुपए करके छह हजार चार सौ शेयर में नुकसान हो गया। अब तुम क्या करेगा, छह हजार चार सौ शेयर बाई कर लेगा, छह हजार चार सौ शेयर बाई कर लेगा एट द रेट चार सौ दस। तुम समझा, तुम चार सौ दस में बाई किया और तुम बीस रुपए का नुकसान दिया, तो नेट नेट तुम्हारा परचेस प्राइस क्या हो गया, मेरे को कमेंट बॉक्स में बताना। अगर तुम चार सौ दस में बाई किया और तुमको बीस रुपए नुकसान हुआ है तो नेट नेट तुम्हारा परचेस प्राइस क्या हुआ, ये बताओ मेरे को फटाफट से। नेट नेट तुम्हारा परचेस प्राइस क्या हुआ, अंकित कहता लिख रहा है चार सौ तीस, चार सौ तीस होगा। सबको ये चीज समझ में आया कि नेट नेट हम लोग का जो परचेस प्राइस होगा वो चार सौ तीस होगा। यहां तक सबको समझ में आ रहा है? पहले ये नो बोलो, फिर हम उसके हिसाब से पेस डिसाइड करेंगे अपना। चार सौ तीस होगा कॉस्ट मेरा, क्योंकि बीस रुपए मेरा नुकसान हो गया। तो Future में जब तुम एंटर करते हैं ना तो तुम वो प्राइस लॉक कर देता है। तो इसीलिए Future में और एक चीज क्या बोलते हैं कि Future में एक मेरा ऑब्लिगेशन बन जाता है, Future में एक मेरा ऑब्लिगेशन बन जाता है। ऑब्लिगेशन का मतलब क्या होता है, मैं चाहूं नहीं चाहूं, प्रॉफिट हो तो मेरा, लॉस हो तो मेरा, प्रॉफिट हो तो मेरा, लॉस हो तो मेरा। यस मान्या एंड निहारिका, यहां तक समझ में आया? यस और नो, पहले यहां तक बताओ।
ये वाला मैं पूरा शेयर कर दूंगा आप लोगों के साथ, क्लास वाइज पूरा पीडीएफ में शेयर कर दूंगा, ठीक है। चलो ये समझ में आ गया। Future में एक ऑब्लिगेशन है, तो ये लोग नया चीज निकाला। ये लोग नया चीज क्या निकाला, बोला future is having no future and option is having lot of option, ठीक है। तो ये लोग एक नया चीज निकाला ऑप्शन, बोलता है हम आपको एक हक देंगे, हम आपको एक हक देंगे, अगर आपका इच्छा हो तो आप एग्जीक्यूट कीजिएगा वरना आप मत कीजिएगा, लेकिन इस हक के लिए फ्री में नहीं मिलेगा ये हक, ये हक के लिए आपको एक प्रीमियम देना पड़ेगा, ये हक के लिए आपको एक प्रीमियम देना पड़ेगा जिसको हम लोग बोलते हैं ऑप्शन प्रीमियम, ठीक है, ऑप्शन प्रीमियम। अच्छा उससे पहले एक चीज दिमाग में डाल लेना, Future का ग्राफ कैसा बनेगा। जैसे मान लो ये मेरा हो गया शेयर प्राइस, ठीक है ना, मैंने यहां पर, यहां पर अगर Future एग्जीक्यूट किया है तो इसके ऊपर मेरा फायदा और इसके नीचे मेरा नुकसान, समझ गया। Future का ग्राफ ऐसा बनता है, this is long future, this is long future, एकदम बहुत ही सिंपल सा ग्राफ है इसका, समझ गया। मैंने यहां पर एग्जीक्यूट किया है, ठीक है। अब, अब जैसे मान लो, अब जैसे मान लो यहां पर मैंने अगर एग्जीक्यूट किया है तो Future में बेसिकली तुम लोग देखा होगा ऐसा होता है एस टी माइनस के, समझ गया, के मेरा हो गया एग्जीक्यूशन, एग्जीक्यूशन प्राइस। अब जैसे फॉर एग्जांपल चौवालीस हजार में मैंने Future बाई किया, फोर्टी फोर थाउजेंड में मैंने अगर Future बाई किया तो ये के मेरा फोर्टी फोर थाउजेंड हो जाएगा, समझा। तो यहां पर बेसिकली हम माप रहे हैं Future का पे ऑफ। Future का पे ऑफ क्या हो जाता है, Future का पे ऑफ हो जाता है S T minus K, S T minus K, ठीक है। ये हो गया तुम्हारा लॉन्ग Future का। और ये अगर शॉर्ट Future का होगा तो बहुत ही सिंपल है सर, उस केस में ऐसा होगा, उस केस में ऐसा होगा, ठीक है ना। तो शॉर्ट Future में क्या होता है, के माइनस एस टी होता है, के माइनस एस टी, ठीक है। ये सब बहुत इजी इजी चीज है, ग्राफ पहले समझ लो, ग्राफ पहले समझ लो। अब यहां पर अगर तुम एस माप रहे तो नीचे जाने से फायदा होगा ना, अगर ये के है तो नीचे जाएगा तो फायदा होगा, समझा। सौ रुपए नीचे गए तो सौ रुपए का फायदा, पांच सौ रुपए नीचे गए तो पांच सौ का फायदा, हजार रुपए नीचे गए तो हजार रुपए का फायदा, ठीक है। S T minus K and K minus S T. अब ये लोग क्या बोलता है, Future का ग्राफ भी समझा दिए। अब ये लोग क्या बोलता है, बोला सर Future में माथा मत लगाइए, आप ऑप्शन में आइए, ठीक है। अब जैसे मान लो मैं तुम लोग को ऑप्शन समझाता हूँ, just give me five minutes, okay, five minutes देना बस खाली। तो ऑप्शन में लोग क्या बोलते हैं, सर हम आपको एक हक देंगे, ठीक है ना। ऑप्शन दो तरीके का होता है, एक होता है तुम्हारा कॉल और एक होता है तुम्हारा पुट, ठीक है। कॉल मतलब हो गया अपसाइड बेटिंग, पुट मतलब हो गया डाउन साइड बेटिंग। कॉल मतलब पहले समझ लो बाय का समझ लो, बाय मतलब प्लस, सेल मतलब माइनस, ठीक है। पहले बाय का समझ लो, बाय का मतलब क्या होता है, ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा कॉल में। कॉल का बात बता रहे, कॉल मतलब अपसाइड बेटिंग, अपसाइड बेटिंग, तुम चाह रहे भाव एकदम आसमान छू जाए, तो भाव अगर एकदम आसमान छू जाएगा तो क्या होगा, ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा। पुट मतलब क्या, डाउन साइड बेटिंग, बाय का बता रहे हैं, नीचे जाने से डिफरेंस आएगा। सेल मतलब क्या होता है, ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा, नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा, कॉल पुट, ठीक है। तो बाय सेल का मतलब क्या हो गया? अब जैसे मान लो तुम एक कॉल बाय कर रहे हैं, ठीक है, तुम एक कॉल बाय कर रहे हो, तो कॉल बाय करने का मतलब क्या है? तुम प्रीमियम दे रहे हैं, तुम प्रीमियम देके हक खरीद रहे हैं, तुम प्रीमियम देके हक खरीद रहे हैं। तो अगर तुम प्रीमियम देके हक खरीद रहे हैं तो अगर तुम्हारा फेवर में होगा तो तुम ऑप्शन को एक्सरसाइज करेगा, वरना तुम नहीं करेगा। पुट बाय करने का मतलब क्या है? तुम प्रीमियम देके हक खरीद रहे हैं, तुम प्रीमियम देके हक खरीद रहे हैं, अगर तुम्हारे फेवर में होगा तो तुम एग्जीक्यूट करेगा, वरना तुम नहीं करेगा। अच्छा, कॉल सेल का मतलब क्या होता है? तुम प्रीमियम ले रहे हैं और हक बेच रहे हैं, तुम प्रीमियम ले रहे हैं और हक बेच रहे हैं। हक क्या चीज का है वो बाद में बताएंगे। तुम प्रीमियम ले रहे हैं, कॉल सेल मतलब क्या? प्रीमियम ले रहे हैं, प्रीमियम ले रहा है, हक बेच रहा है। अगर अगले का मन होगा तो अगला एग्जीक्यूट करेगा, उसके लिए राइट है, तुम्हारे लिए क्या है? Obligation, because you are the seller. Seller के लिए ऑब्लिगेशन है, बायर के लिए ऑप्शन है, समझ गया? सेलर मना, अगर बायर एग्जीक्यूट करना चाहता है तो सेलर मना नहीं कर सकता, समझ में आया? तुम प्रीमियम ले रहे हैं और तुम हक बेच रहे हैं, तो तुम हक बेच रहे हो तो सामने वाले को अगर फेवरेबल पोजीशन लगेगा तो सामने वाला एग्जीक्यूट करेगा और तुमको उसको ओबे करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि तुमने नमक, माने तुमने हक, बेसिकली हक के लिए तुमने प्रीमियम लिया है ना, ठीक है। पुट सेल करने का मतलब क्या होता है? पुट सेल करने का मतलब क्या होता है? पुट सेल करने का मतलब है तुमने प्रीमियम लिया है, तुमने हक बेचा है, तुमने प्रीमियम लिया है, हक बेचा है। अब यहां पर हक हक बार बार बोल रहे हैं, तो हक क्या चीज का है सुन लेना। कॉल मतलब क्या होता है? कॉल मतलब क्या होता है? ध्यान से सुनना। कॉल का मतलब क्या होता है? बाय का हक, और पुट मतलब क्या होता है? सेल का हक, ठीक है ना। Right to buy, right to sell. अब क्या चीज? शेयर। एग्जाम्पल, कॉल, तुमने कॉल बाय किया, मतलब क्या किया है? तुमने बोला है कि भाई अगर मेरा इच्छा होगा तो हम तुमसे ये चीज इतना में खरीदेंगे। पुट का मतलब क्या होता है? अगर मेरा इच्छा होगा तो हम तुमको इतना में ये चीज बेचेंगे। तो ये बाय का बोला। अब सेल का समझो, मैंने तुमको बेसिकली कॉल मैंने सेल किया है, कॉल मैंने सेल किया, इसका मतलब क्या है? मैंने बाय करने का हक, खरीदने का हक को बेच दिया, खरीदने का हक को बेच दिया। अगर अगले का इच्छा होगा तो अगला चाहे, अगर अगले का इच्छा होगा और अगर अगला चाहे तो वो मेरे से इतना दाम पे ये चीज खरीद सकता है और हमको देना पड़ेगा। That is the exercise price. और पुट बेचने का मतलब क्या है? पुट बेचने का मतलब क्या है? Right to sell, right to sell को बेच दिया, मतलब अगला चाहे तो मेरे को इस दाम पे बेच सकता है और हमको खरीदना पड़ेगा। That is the exercise price, that is the exercise price. ठीक है, क्लियर हो गया? अच्छा, अब जैसे एक चीज समझना, <clears throat> अब जैसे एक चीज समझना, मैं तुम लोग को एक प्रैक्टिकल एग्जांपल देता हूं, ठीक है। अब जैसे मान लो टेम्परेचर का बात करो, ठीक है, टेम्परेचर का बात करो, मेरा क्या है, मेरा आइसक्रीम का दुकान है, मेरा अगर आइसक्रीम का दुकान है तो बताना क्या होगा, मेरे को डर किस चीज का रहेगा, मेरे को डर लग रहा है। अब देखो हेजिंग में कैसे यूज हो सकते हैं फ्यूचर ऑप्शन। मेरा आइसक्रीम का एग्जाम में, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, केस स्टडी, बोलेगा ice cream seller future option, और पूरा केस स्टडी बना के दे देगा। तो आइसक्रीम में मेरे को क्या चाहिए, जितना ज्यादा गर्मी उतना ज्यादा मेरा सेल, जितना ज्यादा गर्मी मतलब डिग्री सेल्सियस जितना ज्यादा होगा मेरा सेल उतना ज्यादा होगा, मेरा प्रॉफिट उतना ज्यादा होगा। डर किस चीज का है, अगर ये कम हुआ तो सेल भी कम होगा, प्रॉफिट भी कम होगा, तो मेरे को तो कॉम्पेंसेट करना पड़ेगा। तो हम एक बैंक के साथ में कॉन्ट्रैक्ट किया, हम बोला देखो मेरा एवरेज टेम्परेचर मान के चलता हूं 35 डिग्री सेल्सियस, 35 डिग्री सेल्सियस, दिल्ली का बात करते हैं। मैं बोला 35 डिग्री सेल्सियस के जितना डिग्री सेल्सियस नीचे होगा, हर एक डिग्री सेल्सियस के लिए, हर एक डिग्री, मेरा बात समझना, मैं बोला 35 डिग्री सेल्सियस, चीज समझो, मेरे को फायदा कब है, मेरे को फायदा कब है, मेरा एवरेज प्रॉफिट आता है 35 डिग्री सेल्सियस में, ठीक है। अगर ऊपर गया 35, 36, 37, 38, 40, प्रॉफिट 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 प्रॉफिट, 34, 34, 33, 32, 31, 30, लॉस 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 लॉस, ठीक है। तो लॉस को हेज करने के लिए मैं क्या बोला, हर एक डिग्री सेल्सियस नीचे होने के लिए अगर टेम्परेचर हर एक डिग्री सेल्सियस नीचे होगा तो मेरे को 10 लाख चाहिए, तो मेरे को 10 लाख चाहिए, और अगर 35 के जितना ऊपर होगा हम तुमको एक एक डिग्री के लिए 10-10 लाख रुपए देंगे। समझ गया बात को? हाँ समझा। अब मान लो समर 2 महीना चला, 2 महीना चला तो एवरेज टेम्परेचर तुम्हारा निकला 38 डिग्री, ठीक है ना, 38 डिग्री सेल्सियस, 38 डिग्री सेल्सियस, तो 3 डिग्री सेल्सियस क्या हुआ, ज्यादा हो गया, ज्यादा हो गया मतलब एक डिग्री के लिए कितना कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, 10 लाख, तो 3 डिग्री के लिए कितना रुपए देना पड़ेगा, 30 लाख। समझा? क्योंकि हम तो प्रॉफिट उतना कमा लिए ना, हम तो प्रॉफिट उतना कमा लिए, तो 30 लाख रुपए हम अगला को दे देंगे। यही अगर मान लो 28 डिग्री सेल्सियस होता, अगर 28 डिग्री डेली बारिश, डेली मतलब ठंडा ठंडा हवा चल रहा है गर्मी में भी, ठीक है, तो 28 डिग्री सेल्सियस होता तो मेरे को कितना मिलता, मेरे को कितना मिलता, 70 लाख, 70 लाख मेरे को मिलता, 70 लाख मेरे को मिलता। यहां तक सबको क्लियर है, यस और नो? बेसिकली ये मैंने Futures कॉन्ट्रैक्ट दिखाया आपको, Futures कॉन्ट्रैक्ट, इसमें दोनों का ऑब्लिगेशन है, दोनों का ऑब्लिगेशन है। ये मैंने Futures कॉन्ट्रैक्ट आपको दिखाया, यस और नो, फटाफट से बताइए यस और नो, ठीक है ना। ये Futures कॉन्ट्रैक्ट हो गया, ठीक है। अब आगे ध्यान देते जाइए, आगे ध्यान देते जाइए, ठीक है, आगे ध्यान देते जाइए। अब मैं आपको एक एग्जांपल दूंगा, ठीक है। मैं मान लेता हूं जो Index है, Index है मेरा बैंक निफ्टी, ठीक है ना, बैंक निफ्टी तुम्हारा अभी स्पॉट, स्पॉट चल रहा है 44,000, ठीक है। मैंने स्ट्राइक प्राइस लिया है 43,000 का, ठीक है, और स्ट्राइक प्राइस मैंने लिया है 43,000 का, ठीक है। तो कॉल, कॉल ऑप्शन जो होगा, कॉल ऑप्शन, मेरा बात समझना। अब हम लोग पढ़ेंगे Moneyness, अब हम लोग पढ़ेंगे moneyness, in at out, in at out, in at out, ठीक है। तो एक भी चीज समझना, कॉल ऑप्शन मैं क्या बोला, स्ट्राइक प्राइस 43,000 है, right to buy, right to buy at 43,000, right to buy at 43,000। Market में चल कितना रहा है 44,000 में। मेरा बात समझना, जो चीज मार्केट में महंगा मिल रहा है, ऑब्वियस बात है, अगर मेरे को सस्ता खरीदने का हक है तो हम तुमसे सस्ता में खरीदेंगे, मतलब हम कॉन्ट्रैक्ट को एग्जीक्यूट करेंगे, राइट, हम कॉन्ट्रैक्ट को एग्जीक्यूट करेंगे और मेरे को, मेरे को तुमको 43,000 में देना पड़ेगा, राइट। तो हम क्या करेंगे, हम तुमसे 43,000 में लेंगे और हम मार्केट में 44,000 में बेच देंगे। तो अल्टीमेटली क्या हुआ, मेरे को 1,000 रुपए का फायदा हो गया, समझा। अगर ऐसा कभी भी दिखता है ना, अगर ऐसा कभी भी दिखता है, इसका मतलब call is in the money, इसका मतलब call is in the money, call is in the money, ठीक है। तो कॉल तुम्हारा इन द मनी हुआ, ठीक है। अब <clears throat> Moneyness का मतलब क्या होता है, ध्यान से सुनना। अब जैसे ऑप्शन में दो टाइप का चीज होता है, एक होता है इंट्रिंसिक वैल्यू और एक होता है टाइम वैल्यू, ठीक है। इंट्रिंसिक वैल्यू मतलब कितना इन द मनी है, ठीक है। तुम एक 5 रुपए का चिप्स का पैकेट खरीदा, जो चिप्स है वो इंट्रिंसिक वैल्यू है, जो हवा है वो है टाइम वैल्यू, ठीक है ना। तुम लेस का चिप्स का पैकेट खरीदो, देखो कितना फर्क होता है, मैंने चिप्स निकलेगा इतना सा और बाकी पूरा हवा, ठीक है। तो अब जैसे मान लो, मैं तुमको एक एग्जांपल देता हूं, जैसे मान लो तुम्हारा <clears throat> आज का स्पॉट चल रहा है, आज का स्पॉट चल रहा है 55 रुपीज, ठीक है। तुम्हारा जो स्ट्राइक प्राइस है वो है 70 रुपीज, ठीक है। और तुमने पुट बाय किया है, पुट बाय किया है, पुट बाय किया है तुमने फॉर एग्जाम्पल 35 रुपीज में, ठीक है। पुट तुमने बाय किया 35 रुपीज में। तो इसका ब्रेकअप कैसे होगा, ध्यान देना। तुम्हारा स्ट्राइक प्राइस है 70, पुट मतलब क्या, राइट टू सेल, पुट मतलब क्या, राइट टू सेल। तो तुम चाहो तो तुम बेच सकते हो 70 में। जो चीज मार्केट में 55 में बिक रहा है वो चीज अगर तुमको हक है कि तुम 70 में बेच सकते हो तो ऑब्वियस बात है कि तुम 70 में बेचोगे उसको, ऑब्वियस बात है कि तुम उसको 70 में बेचोगे। तो बेसिकली इस केस में क्या हो गया, put is in the money. Put कितना से इन द मनी है, पुट कितना से इन द मनी है, फटाफट से कमेंट बॉक्स में बताइए, फटाफट से कमेंट बॉक्स में बताइए पुट कितना से इन द मनी है, फटाफट से कमेंट बॉक्स में बताइए पुट कितना से इन द मनी है। 15, वेरी गुड। तो ये मेरा जो 20 रुपया हो गया, ये मेरा क्या है, टाइम वैल्यू। टाइम वैल्यू का मतलब क्या होता है, टाइम वैल्यू का मतलब क्या होता है, मेरे को देख के ये लग रहा है कि भाई Future में ऑप्शन में बेसिकली है क्या, my loss is limited to the premium that I am paying. Option में क्या होता है, my loss is limited to the premium that I am paying. तो ये टाइम वैल्यू का मतलब क्या होता है, इन द नियर Future अगर मान लो मेरे फेवर में मूव करेगा तो ये बेसिकली उसका टाइम वैल्यू है। मैंने अभी जैसे क्या है, मैच्योरिटी में टाइम है, जैसे मान लो 2 महीना बाकी है अभी ऑप्शन को एक्सपायर होने में, 2 महीना में अगर सिचुएशन मेरे फेवर में मूव कर गया तो सर अगेंस्ट में भी तो मूव कर सकता है। अरे बेटा अगर अगेंस्ट में मूव करेगा तो माई लॉस इज लिमिटेड ना, ऑप्शन बाइंग, ऑप्शन बाइंग ध्यान से सुनना, ठीक है। Option buying is like buying a lottery ticket. Option buying is like buying a lottery ticket. Lottery ticket का मतलब क्या होता है, जैसे मान लो तुम दस रुपए में लॉटरी का टिकट खरीदा, तुम्हारा मैक्सिमम नुकसान कितना हो जाएगा, दस रुपया, लेकिन पाने के लिए तो एक करोड़, दस करोड़, पांच करोड़ कुछ भी आ सकता है ना। तो option buying is like buying a lottery ticket, तो इसलिए बोलते हैं option buyers are always the losers. Option buyers are always the losers. क्यों? Because seller is the winner, seller is the winner. Option buying में क्या होता है, there is a very low probability, there is a very low probability of winning a large amount, there is a very low probability of winning a large amount, ठीक है। ऑप्शन सेलिंग में क्या होता है, आप एक छोटा सा प्रीमियम लेते हो, आप एक छोटा सा प्रीमियम लेते हो और बहुत बड़ा नुकसान लेते हो, ठीक है। एक चीज समझना, कोविड आया, कोविड आया, मार्केट पचास परसेंट गिर गया, कोविड आया, मार्केट पचास परसेंट गिर गया, तो क्या कोविड हर रोज आता है? The answer is no. Extreme events हर रोज आएंगे? The answer is no. तो बेसिकली बोलने का मतलब क्या है, मतलब ऑप्शन बाय लोग क्यों करते हैं? अब जैसे मान लो फॉर एग्जांपल मैं आपको एक प्रैक्टिकल एग्जांपल देता हूं, एक कॉल का एग्जांपल ले लो, ठीक है। तो मार्केट अभी चल रहा है फोर्टी फोर थाउजेंड, ठीक है, और अगर तुम देखोगे फोर्टी फोर थाउजेंड का कॉल, जैसे हर थर्सडे एक्सपायरी है ना, और आज क्या है, आज तुम्हारा है Wednesday if I am not wrong, आज वेडनेसडे है ना, तो हर थर्सडे का एक्सपायरी, मतलब जैसे आज वेडनेसडे है, Index में ना वीकली एक्सपायरी भी होता है और मंथली एक्सपायरी भी होता है, बट स्टॉक ऑप्शन में खाली मंथली एक्सपायरी होता है, ठीक है, स्टॉक ऑप्शन में खाली मंथली एक्सपायरी होता है। तो एक चीज समझना, कॉल ऑप्शन जो है, कॉल ऑप्शन जो है, मैं ये बोल रहा हूं कि आ, तुम ये समझो, आ, जैसे कल का एक्सपायरी का फोर्टी फोर स्ट्राइक, जैसे ये स्पॉट चल रहा है, ये स्पॉट हो गया, और स्ट्राइक प्राइस भी तुम फोर्टी फोर थाउजेंड ले लो, स्ट्राइक प्राइस भी तुम फोर्टी फोर थाउजेंड ले लो, तो अगर तुम स्ट्राइक प्राइस लेता है फोर्टी फोर थाउजेंड का, तो कॉल ऑप्शन का दाम चल रहा होगा मोटा मोटी दो सौ रुपया, तो पच्चीस का लॉट है, तो तुम कितना खर्चा किया, पांच हजार रुपया। अब तुम क्या सोच रहे हैं, जाने को पांच हजार, होने को तो पैंतालीस हजार, forty six thousand, forty seven thousand, पचास हजार कुछ भी हो सकता है ना, बट होगा थोड़ी, होगा थोड़ी। ऐसा क्या न्यूज आ जाएगा जो तीन हजार पॉइंट बैंक निफ्टी बढ़ जाएगा? ऐसा होता नहीं है, ठीक है। तो अल्टीमेटली आपको ये रियलाइज करना पड़ेगा कि सारा प्रोबेबिलिटी का गेम है। ऑप्शन बाइंग में क्या है, there is a very low probability, there is a very low probability of winning a very high amount, low probability of winning a very high amount and high probability and high probability of losing, of losing a small amount which is the premium. Clear? Option selling में क्या होता है, there is a very high probability of winning a low amount and there is very low probability of losing of, of losing a very high amount. अब जैसे मान लो जो बेचा है, जो बेचा है, मैं क्या बोला, ऑप्शन सेलिंग में, ऑप्शन सेलिंग में there is a very high probability, high probability ऑप्शन, एक सेकेंड, ऑप्शन सेलिंग में <coughs> सॉरी मैं एरो से समझा रहा था, एक सेकेंड, हाँ, ऑप्शन सेलिंग में क्या होता है, there is a very high probability of winning, of winning a small amount and there is a very low probability of losing a high amount, ठीक है, of losing a high amount. समझ गया बात को? तो अब आप एक चीज समझना, सेलर, सेलर कर क्या रहा है, सेलर पांच हजार रुपया के लिए, पांच हजार रुपया के लिए, अब सोचो अगर मार्केट हो जाता है, कुछ पॉजिटिव न्यूज आ गया, मार्केट फोर्टी सिक्स थाउजेंड हो जाता है, तो दो हजार पॉइंट का पच्चीस करके उसको पचास हजार का नुकसान हो जाएगा, लेकिन वो प्रीमियम कितना कलेक्ट किया, पांच हजार, ठीक है। बट इसमें क्या होता है, आपको देखना पड़ेगा कि ऐसा कितनी बार होगा। जो सेलर्स होते हैं वो रेगुलरली सेल करते हैं, जो सेलर्स होते हैं वो रेगुलरली सेल करते हैं Options, ठीक है ना। So market tends to be range bound in most of the scenarios. अब एक दिन में ऐसा क्या न्यूज आ जाएगा, आप समझ पा रहे हो, आने को तो, होने को तो कुछ भी हो सकता है, राइट। तो option sellers are the winners. आज जैसे इंश्योरेंस पॉलिसी है, बायर्स आर द लूजर्स। आज मेरे को ये चीज पता है कि भाई इंश्योरेंस प्रीमियम जो मैं दे रहा हूं उसमें इंश्योरेंस कंपनी तो प्रॉफिट कमा ही रहा है, ठीक है, but insurance company is the seller and seller is the winner always. 99% of the time, 99% of the time buyers lose money and sellers are the winners, and 1% of the time buyer is the winner and seller is the loser in case of extreme circumstances. अब जो सेलिंग करेगा ना वो चाहेगा मार्केट में स्टेबिलिटी आ जाए, क्योंकि वो क्या करेगा, टाइम वैल्यू पूरा खा लेगा। टाइम वैल्यू पूरा खा लेगा का मतलब मैं आपको समझाता हूं, टाइम वैल्यू पूरा खा लेगा का मतलब मैं आपको समझाता हूं। अब जैसे मान लो एक और एग्जांपल ले लेना, पुट। अब जैसे मान लो तुम्हारा स्पॉट चल रहा है चार सौ, स्पॉट चल रहा है चार सौ, तुमने क्या किया, पुट सेल किया, पुट सेल किया स्ट्राइक प्राइस चार सौ बीस का, चार सौ बीस का तुमने पुट सेल किया at the rate thirty rupees, at the rate thirty rupees. तो अब देखो ये क्या हो गया, इन द मनी हो गया, इन द मनी हो गया। क्यों इन द मनी हो गया? क्योंकि पुट में क्या होता है, नीचे जा, अब जैसे पुट का मतलब क्या होता है, नीचे जाने से अगर सेल किया है तो डिफरेंस जाएगा, ठीक है ना। अब एक चीज समझना, तुमने तीस रुपया प्रीमियम कलेक्ट कर लिया, तुमने तीस रुपया प्रीमियम कलेक्ट कर लिया, बात को एकदम ध्यान से सुनना, ठीक है। तुमने तीस रुपया का प्रीमियम कलेक्ट कर लिया, ठीक है। अब क्या होगा, जैसे मान लो ये स्टॉक का नाम है आईटीसी, ठीक है, बाकी है तुम्हारा टेन ट्रेडिंग सेशंस, दस ट्रेडिंग सेशन बाकी है। मार्केट हिला बट बहुत ज्यादा नहीं हिला, मार्केट तुम्हारा हो गया चार सौ नहीं, ऐसा समझ लो थ्री नाइनटी सेवन रुपीज हो गया, ठीक है। मैंने मैच्योरिटी पे थ्री नाइनटी सेवन रुपीज चल रहा है, ठीक है। अब तुम करो, तुम्हारा क्या होगा, नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा। तुमने के कितना में, मैंने basically right to sell, right to sell तुमने बेचा है ना। पुट का मतलब क्या होता है, राइट टू सेल, और सेल क्या मतलब क्या, बेच दिया। तो सामने वाला क्या करेगा, जो चीज मार्केट में 397 में बिक रहा है, तुमने उसको हक बेचा है कि तुम चाहो तो तुम मेरे को 420 में ये सामान बेच सकता है, तो सामने वाला उसको एग्जीक्यूट करेगा ही, क्योंकि पुट इन द मनी है। तो क्या होगा, 420 माइनस 397, तो तेईस रुपया, तेईस रुपया, तेईस रुपया तुम्हारा गया, लेकिन तुम्हारा आया कितना, 30 रुपया। तो नेट नेट तुमको कितने का फायदा हो गया, 7 रुपए का, ठीक है। दिस अ प्रैक्टिकल एग्जांपल जो ऐसा होता है, ठीक है। अब एक एग्जांपल करेंगे, अब एक एग्जांपल करेंगे। मान लो स्ट्राइक प्राइस है तुम्हारा 410 रुपया, ठीक है। तुम क्या किया है, एक कॉल बाय किया और एक पुट बाय किया है, ठीक है। 410 का तुम्हें कॉल पुट बाय किया है, ठीक है। और तुम्हारा मैच्योरिटी पे शेयर प्राइसेस क्या क्या चल रहा है ध्यान देना। तुमको बस खाली मेरे को पे ऑफ बताना है कॉल का, पे ऑफ बताना है पुट का, ठीक है। मैच्योरिटी पे स्ट्राइक प्राइसेस हो जाते हैं थ्री सिक्सटी, थ्री सेवेंटी, थ्री नाइनटी, चार सौ दस, चार सौ तीस, ठीक है ना। कॉल पुट का तुमको बस खाली मेरे को पे ऑफ बताना है, क्योंकि प्रीमियम का दरकार नहीं है। प्रीमियम बता देंगे तो फिर प्रॉफिट निकालना पड़ेगा। अभी पहले पे ऑफ वाला बताओ क्या क्या होगा। Take one minute of time, एक मिनट का समय ले लीजिए, ठीक है, एक मिनट का समय ले लीजिए।
अब जैसे देखो तो सबसे पहले कॉल का करते हैं, ठीक है, सबसे पहले कॉल का करते हैं। तो यहाँ पर तो एक्सरसाइज नहीं होगा, यहाँ पर भी नहीं होगा, यहाँ पर भी नहीं होगा, 410 में भी नहीं होगा, 430 में 20 रुपया पे ऑफ आएगा। पुट के केस में क्या होगा, 430 पे नहीं होगा, 410 पे नहीं होगा, 390 में 20 रुपया आएगा, 370 में 40 रुपया आएगा, यहाँ पर 50 रुपया आएगा। ये सबका सही हुआ, यस और नो? ये सबका सही हुआ, यस और नो? ये वाला सबका सही हुआ, ठीक है। तो चलो अब एक और क्वेश्चन करते हैं। अब जैसे मान लो तुमने एक पुट सेल किया है एट द रेट 620, तुम्हारा के चल रहा है 620, ठीक है, और इसके लिए तुमने जो प्रीमियम पे किया है, प्रीमियम बेसिकली तुमने जो रिसीव किया है, क्योंकि तुमने तो पुट बेचा है ना, तो तुमने जो प्रीमियम रिसीव किया है, प्रीमियम जो तुमने रिसीव किया है वो है आ, नहीं पंद्रह रुपया तुमने प्रीमियम रिसीव किया क्योंकि तुमने पुट बेचा है, ठीक है। अब मैं तुमको मैच्योरिटी पे एस बताता हूं, ठीक है, फिर तुम हिसाब से सबसे पहले तुम पी माइनस का निकालोगे पे ऑफ, ठीक है, और फिर तुमको बताना प्रॉफिट है कि नुकसान है, ठीक है। तो मैच्योरिटी पे जो शेयर प्राइसेस है वो है 550, ठीक है, 580, 600, 620, 650, ठीक है। चलो, तो तुमने पुट बेचा है, पुट बेचा है मतलब क्या होगा, नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा, नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा, तो 620 है ना, तो नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा तो 650 पे लैप्स, 620 पे लैप्स, नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा मतलब यहां पर हो जाएगा माइनस ट्वेंटी, ठीक है, 580 में हो जाएगा माइनस फोर्टी एंड 550 में हो जाएगा माइनस सेवेंटी।
ठीक है। और प्रॉफिट अगर हम लोग देखेंगे, तुमने प्रीमियम सिर्फ पंद्रह रुपया खाया है, तो यहां पर तुम्हारा minus fifty five, minus twenty five, minus five, right. इन दोनों केसेस में पंद्रह पंद्रह, क्योंकि यहां पर तुमको कुछ देना है ना कुछ, अ, पे ऑफ में, तो इन दोनों केसेस में जीरो जीरो। ये वाला सबको क्लियर है, यस और नो? ये वाला एग्जांपल सबको क्लियर है, यस और नो बताइए, क्योंकि मैंने बेसिक्स आपको देखने बोला था पहले ही एक बार, ठीक है। अब मैं पे ऑफ में आता हूं, ठीक है, अब मैं पे ऑफ में आता हूं। तो कॉल ऑप्शन का पे ऑफ कैसे बनता है, ध्यान देना। अब मैं आपको एक एक करके पे ऑफ बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं, सी प्लस का। तो सी प्लस का कुछ ऐसा बनता है, ये मेरा हो गया के, यहाँ पर शेयर प्राइस है और यहाँ पर कॉल ऑप्शन का पे ऑफ है, कॉल पे ऑफ। तो यहाँ पर ये ऐसा बनेगा, देखो के के पहले तो लैप्स में है और फिर ये ऐसा बनेगा, ठीक है ना। ये तुम्हारा हो गया कॉल प्लस का। वहीं पर सी माइनस का कैसे बनता है, ध्यान देना। सी माइनस में क्या होगा, सी माइनस में क्या होगा, ऐसे होगा और फिर ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा, मतलब वो ऐसे जाता है, ठीक है, ध्यान देना इस पे। ये तुम्हारा हो गया के, ठीक है। तो सी प्लस सी माइनस, तो शॉर्ट में अगर मैं बताऊं तो कॉल बाय का कुछ ऐसा बनेगा, कॉल सेल का ऐसा बनता है, क्योंकि क्या होगा, शेयर प्राइस जितना बढ़ेगा उतना तुमको नुकसान होते जाएगा ना, ठीक है। अब जैसे हम लोग बात करेंगे तुम्हारा पुट बाय का, सो पी प्लस में क्या होगा, पी प्लस में ऐसे आएगा, ठीक है। ये तुम्हारा हो गया के और फिर उसके ऊपर ऐसा, ठीक है ना, ये तुम्हारा हो गया के, ठीक है। पी प्लस का ग्राफ ऐसा बनता है बेसिकली, क्योंकि क्या होगा, नीचे जाने से, मतलब शेयर प्राइस, यहां पर शेयर प्राइस और यहां पर पुट का पे ऑफ है, नीचे जाने से डिफरेंस आएगा, ठीक है ना। और पी माइनस में क्या होता है, ध्यान देना, माने ये वाला तुम्हारा जा रहा है, ठीक है, ये ऐसे जाएगा, ठीक है ना। पहले ये चारों ग्राफ देख लो, क्योंकि पी माइनस में क्या होगा, पी माइनस में क्या होगा, पी माइनस का मतलब क्या है, नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा। देख लो पहले इसको, ठीक है। अब जैसे एक चीज समझना, अब मैं तुमको एक एग्जांपल देता हूं, ठीक है। पहले हम लोग करेंगे, ये पे ऑफ था, अब अगर मान लो प्रॉफिट का हम लोग ग्राफ बनाएंगे, प्रॉफिट में सबसे पहले सी प्लस, तो जैसे होता क्या है, ध्यान देना, सी प्लस है ना, तो हम लोग प्रीमियम देते हैं, मतलब यहां से ऐसे चालू होगा, ऐसे चालू होके ये ऐसे जाएगा, ठीक है। सी माइनस में क्या होगा, सी माइनस में क्या होगा, प्रीमियम खाया है, प्रीमियम खाया है तो यहां पर सॉरी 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 यहां पर ये ऐसे जाएगा, ठीक है, फिर ये ऐसे जाएगा, ठीक है। अब अगर हम लोग बात करेंगे तुम्हारा P प्लस का, तो P प्लस में कैसे होगा ध्यान देना, P प्लस का बात हो रहा है तो P प्लस में नीचे से जाएगा और फिर ये ऐसे जाएगा, ठीक है, ये प्रॉफिट ग्राफ है, ठीक है। और P माइनस में क्या होगा ध्यान देना, P माइनस में क्या होगा, ये ऐसे जाएगा और फिर ये ऐसे जाएगा, ठीक है। पहले ये graphs देख लो, graphs are very important, P plus P minus, ठीक है, देख लो पहले इसको, ठीक है। अब एक सम करते हैं हम लोग। अब जैसे मान लो तुम्हारा स्ट्राइक प्राइस चल रहा है अट्ठारह हजार, तुमने अठारह हजार का स्ट्राइक प्राइस का एक कॉल बाय किया और एक पुट बाय किया। कॉल का तुमने प्रीमियम दिया है बीस, पुट का तुमने प्रीमियम दिया है पच्चीस, ठीक है ना, कम हो गया प्रीमियम तो। कॉल का तुमने प्रीमियम दिया है डेढ़ सौ, पुट का तुमने प्रीमियम दिया है दो सौ, तो टोटल प्रीमियम तुमने दिया है साढ़े तीन सौ, ठीक है। अब मैच्योरिटी में तुमको बता दो, तुमको प्रॉफिट बताना है, ठीक है, तुमको प्रॉफिट बताना है। तो मैच्योरिटी पे जो शेयर प्राइसेस हैं, मैच्योरिटी पे जो शेयर प्राइसेस है वो है तुम्हारे सत्रह हजार पांच सौ, सत्रह हजार सात सौ पचास, अट्ठारह हजार। प्रॉफिट बताना है, टोटल प्रीमियम तुमने दिया है साढ़े तीन सौ का, फिर बोलोगे साढ़े तीन सौ प्रॉफिट कहाँ से आया, अट्ठारह हजार दो सौ पचास, ठीक है, अट्ठारह हजार पांच सौ। तो ये तुम्हारा शेयर प्राइसेस हो गया। अब तुम कॉल का बताओ, तो कॉल में क्या क्या होगा बताओ पहले। तो कॉल में क्या हो जाएगा, पहले पे ऑफ, पहले पे ऑफ बताओ। तो पे ऑफ तुम्हारा स्ट्राइक प्राइस है अट्ठारह हजार, तो अट्ठारह हजार के ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, तो जीरो जीरो जीरो, यहाँ पर ढाई सौ, यहाँ पर ढाई सौ और यहाँ पर पांच सौ, ठीक है। उसके बाद में पुट का देखो, तो पुट का में क्या हो जाएगा, ध्यान देना, यहाँ पर आएगा पांच सौ, ठीक है, यहाँ पर आएगा ढाई सौ, यहाँ पर जीरो जीरो जीरो, ठीक है। अब total pay off, total pay off, तो टोटल पे ऑफ क्या आ जाएगा, पांच सौ, ढाई सौ, जीरो, ढाई सौ, पांच सौ, है कि नहीं, ठीक है। अब उसके बाद में टोटल पे ऑफ के बाद में आ जाएगा टोटल प्रीमियम, तो टोटल प्रीमियम तो सब में सेम है, साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन सौ, और यहाँ पर आ जाएगा प्रॉफिट, तो यहाँ पर मेरा डेढ़ सौ रुपया प्रॉफिट आ रहा है, ठीक है, यहाँ पर मेरा सौ रुपया का नुकसान आ रहा है, यहाँ पर मेरा साढ़े तीन सौ का नुकसान आ रहा है, ठीक है, यहाँ पर मेरा सौ रुपए का नुकसान आ रहा है, यहाँ पर मेरा डेढ़ सौ का प्रॉफिट आ रहा है। ये सबको पहले समझ में आया कि नहीं आया, पहले ये बताओ। ये सबको समझ में आया कि नहीं आया, पहले ये बताओ। ये वाला सबको क्लियर है, यस और नो? ठीक है। अब इसका ग्राफ देखना ध्यान से, इसका ग्राफ देखना ध्यान से। जैसे मैंने क्या बोला, अट्ठारह हजार, ठीक है, तो अट्ठारह हजार पे मेरे को कितना रुपए का नुकसान है, साढ़े तीन सौ रुपए का मेरे को नुकसान है। So this is minus three fifty. तो यहां पर और यहां पर मेरा लाइन टच करेगा, ठीक है ना, यहां पर और यहां पर मेरा लाइन टच करेगा। कॉल का मतलब क्या होता है, कॉल, अच्छा ध्यान से देखना, तो यहां पर जो ग्राफ बनेगा मेरा वो ऐसा बनेगा, ये मेरा हो गया कॉल बाय का, ठीक है, और ये मेरा हो गया पुट बाय का, ठीक है, हल्का सा टेढ़ा बाका बना है, एडजस्ट कर लेना, ठीक है, ये कुछ ऐसा बनता है। ऐसा क्यों बन रहा है, ध्यान देना। तो ये वाला मेरा जो पॉइंट आएगा ये आएगा अठारह हजार तीन सौ पचास, और ये वाला जो मेरा पॉइंट आएगा ये आएगा बताओ सत्रह हजार छह सौ पचास, if I am not wrong. पहले ये सबको समझ में आया? ये ऐसे वी बनता है, इसको हम लोग बोलते हैं स्ट्रैडल, इसको हम लोग बोलते हैं straddle. C plus and P plus at same strike, C plus and P plus at same strike को बोलते हैं स्ट्रैडल, ठीक है। तो इसमें बेसिकली मेरा स्ट्रेटेजी क्या है, मेरे को पता नहीं है, मेरे को पता नहीं है कि मार्केट किस डायरेक्शन में जाएगा, बट जिस भी डायरेक्शन में जाएगा बहुत जोर का मूवमेंट आने वाला है। मतलब मार्केट में वोलेटिलिटी बहुत ज्यादा है, बट मेरे को डायरेक्शन नहीं पता है, और अगर मेरे को डायरेक्शन नहीं पता है ना, तो फिर हम लॉन्ग स्ट्रैडल करेंगे। लॉन्ग स्ट्रैडल, लॉन्ग स्ट्रैडल मतलब प्लस। अगर मेरे को डायरेक्शन नहीं पता है तो फिर हम लॉन्ग स्ट्रैडल करेंगे। तो लॉन्ग स्ट्रैडल का मतलब क्या होता है? लॉन्ग स्ट्रैडल का मतलब क्या होता है कि भाई अगर मान लो बहुत जोर ऊपर चला गया तो भी मेरे को प्रॉफिट आएगा, बहुत जोर नीचे चला गया तो भी मेरे को प्रॉफिट आएगा, क्योंकि मैंने दोनों तरफ का कॉल पुट बाय कर रखा है। ये वाला सबको क्लियर है? और अगर मान लो मेरे को लगता है कि मार्केट स्टेबिलिटी रहेगा, मार्केट में अगर स्टेबिलिटी, ये सबको समझ में आया? ये नो पहले ये बताइए।
ठीक है। अगर मेरे को लगता है कि नहीं यार मार्केट में स्टेबिलिटी रहने वाला है, तो हम क्या करेंगे, हम शॉर्ट स्ट्रैडल करेंगे, ठीक है। हम क्या करेंगे, हम शॉर्ट स्ट्रैडल करेंगे और दोनों तरफ का प्रीमियम खा लेंगे, ठीक है, हम दोनों तरफ का प्रीमियम खा लेंगे। अब यही मान लो सेलर के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या होता है, ध्यान समझना। सेलर के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मार्केट अट्ठारह हजार रुपया होता तो उसको सबसे ज्यादा प्रॉफिट आता साढ़े तीन सौ रुपया का, समझ गया। अट्ठारह हजार तीन सौ पचास पे उसका प्रॉफिट हो जाता जीरो एंड सत्रह हजार छह सौ पचास पे भी उसका प्रॉफिट हो जाता जीरो। मतलब अगर ऑप्शन सेलर का हम लोग बात करें तो ये वाला जो एरिया है बेसिकली ये कौन सा रेंज है, सत्रह हजार छह सौ पचास से अठारह हजार तीन सौ पचास में अगर रहेगा तो सेलर को फायदा होगा। तो C minus P minus at the rate अठारह हजार को हम लोग बोलेंगे शॉर्ट स्ट्रैडल। यहां तक सबको क्लियर है? यस और नो बताइए। ग्राफ समझते चलिएगा, ग्राफ समझते चलिएगा, ग्राफ समझते चलिएगा, ठीक है। यहां तक सबको क्लियर है? हाँ, अच्छा, अब एक और चीज समझिएगा, अब एक और चीज समझिएगा। अब हम लोग करेंगे स्ट्रैंगल। तो स्ट्रैंगल का मतलब क्या होता है, ध्यान दीजिएगा। स्ट्रैंगल का मतलब क्या होता है, I am doing C plus at the rate higher strike and P plus at the rate lower strike, ठीक है। स्ट्रैडल हम लोग करते हैं जनरली एट द मनी में, एट द मनी में होता है तो वो स्ट्रैडल होता है, ठीक है। एट द मनी मतलब मान लो आज स्पॉट चल रहा है अट्ठारह हजार और अट्ठारह हजार में करेंगे तो स्ट्रैडल होगा, ठीक है। और स्ट्रैंगल जो होता है वो होता है out of the money, out of the money, पैसा कम का खेला, पैसा कम का खेला मतलब समझ लो, यहीं पर एग्जांपल ले ले रहे हैं, अट्ठारह हजार का मार्केट चल रहा है, हम सी प्लस किए हैं अठारह हजार पांच सौ में और हम पी प्लस किए हैं सत्रह हजार पांच सौ में। इसका मतलब क्या है, अठारह हजार पांच सौ के लिए फॉर एग्जाम्पल हम प्रीमियम दिए हैं पचास रुपया और इसके लिए हम प्रीमियम दिए हैं पिचहत्तर रुपया, तो टोटल में मेरा प्रीमियम कितना लग गया, एक सौ पच्चीस रुपया, समझा, एक सौ पच्चीस रुपया। यहां पर है मेरा, ये दोनों पॉइंट समझना, ये दोनों पॉइंट, ये मेरा रह गया अठारह हजार। तो देखो मैं बोलता हूं मार्केट अगर अठारह हजार पांच सौ ही रहता है तो मेरा क्या होगा, नुकसान कितना होगा, एक सौ पच्चीस, तो मेरा नुकसान कितना होगा, एक सौ पच्चीस, ठीक है। तो मैं बोलता हूं इस रीजन में, जैसे समझना, ये तुम्हारा हो गया अट्ठारह, ये देखो ये हो गया तुम्हारा अठारह हजार, ये हो गया तुम्हारा अठारह हजार पांच सौ, ये हो गया तुम्हारा सत्रह हजार पांच सौ, ठीक है ना। तो इस रीजन में तो मेरा लॉस है, ये रीजन में मेरा लॉस है, कितना लॉस है, एक सौ पच्चीस रुपया। तो मेरा प्रॉफिट कहां से चालू होगा, देखो ये एक पॉइंट है और ये एक पॉइंट है। तुम लोग सब लोग फटाफट से कमेंट बॉक्स में पॉइंट बताना, कमेंट बॉक्स में फटाफट से पॉइंट बताइए, फटाफट से कमेंट्स बॉक्स में पॉइंट बताइए, कमेंट्स बॉक्स में फटाफट से पॉइंट बताइए।
हायर पॉइंट क्या होगा? हायर पॉइंट मेरा हो जाएगा, नौका बनाएंगे, नौका, नौका बनाएंगे, ठीक है ना, नौका बनाएंगे तो मेरा जो हायर पॉइंट हो जाएगा वो हो जाएगा 18,625 एंड मेरा जो लोअर पॉइंट हो जाएगा 18,375। मतलब ये वाला पॉइंट्स में भी मेरे को नुकसान ही है। मेरा प्रॉफिट कब चालू होगा? जब मार्केट 18,625 के ऊपर जाएगा या फिर मार्केट 18,375 के नीचे जाएगा, ठीक है। मैं दोबारा से इसको बेटर वे में बना के दिखा देता हूं आप लोग को। एक्चुअल में इसमें ऐसे बनता है, देखो ये एक टाइप का नौका बनता है, ऐसा बनता है ये, ठीक है, ये ऐसा बनेगा, ठीक है, ध्यान देना। तो ये वाला जो पॉइंट है ना, ये वाला जो पॉइंट, ये दोनों पॉइंट मेरा हो गया 17,500, 18,500, ये मेरा हो गया 18,000, ये मेरा हो गया 18,625 और ये मेरा हो गया सत्रह हजार तीन सौ, सॉरी अंकित तुम गलत बोला है, 18,000 थोड़ी होगा दोनों में, बक 18,000 नहीं होगा, ये होगा तुम्हारा 17,000, ये वाला पॉइंट होगा 17,375 होगा, ठीक है ना। ये सबको क्लियर है? तो लॉन्ग, लॉन्ग स्ट्रैंगल हम कब करेंगे? जब मेरे को प्रीमियम कम खर्चा करने का मन हो और मेरे को लगता है बहुत जोर वोलेटिलिटी आने वाला है, बहुत जोर, तो बहुत जोर के केस में हम लोग क्या करेंगे? लॉन्ग स्ट्रैंगल, ठीक है। अब यही मान लो अगर हम लोग नौका डूब गया, तो नौका डूब गया मतलब क्या हो गया? शॉर्ट स्ट्रैंगल। शॉर्ट स्ट्रैंगल मतलब सेम चीज बट सेल, ऐसा, ठीक है। इसमें हम लोग क्या करते हैं? Selling, selling far, selling far out of the money, selling far out of the money, क्योंकि मार्केट इतना तो जाएगा नहीं, क्योंकि मार्केट इतना तो जाएगा नहीं, इसलिए हम लोग क्या कर रहे हैं? बेच दे रहे हैं। क्योंकि मार्केट इतना तो जाएगा नहीं, इसलिए बोल के हम लोग बेच दे रहे हैं। देखो ध्यान से सुनना, <clears throat> जैसे मान लो बैंक निफ्टी स्पॉट तुम्हारा चल रहा है मान लो 44,000, तो इस केस में तुम क्या करेगा, तुम 46,000 का कॉल बेच देगा, 2000 पॉइंट दूर का तुम कॉल बेच दिया, तुमको प्रीमियम आ गया 40 रुपया, और तुम 2000 पॉइंट दूर का तुम पुट बेच दिया, 42,000 का तुम पुट बेच दिया, उससे तुमको आ गया 50 रुपया, तो टोटल में तुम 90 रुपया खा लिया, ठीक है ना। अब तुम्हारा रेंज क्या हो गया, तुम्हारा रेंज क्या हो गया, बेसिकली रेंज कैसे निकालेंगे, टोटल प्रीमियम कितना खाया, टोटल प्रीमियम तुम खाया 90 रुपया, तो ये वाला पॉइंट क्या होगा और ये वाला पॉइंट क्या होगा, फटाफट से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, माने कौन सा आ, के अंदर में तुमको प्रॉफिट आएगा, मतलब कौन सा रेंज के अंदर में तुमको प्रॉफिट आएगा, फटाफट से बताइए, फटाफट से बताइए।
रेंज बताइए फटाफट से। तो ऊपर तरफ का जो रेंज है तो forty six thousand, forty six thousand minus ninety, forty six thousand minus ninety ना, 90 का तो प्रीमियम खाए हैं, तो इट विल बी 46,000 प्लस 90, ठीक है ना। और लोअर तरफ में हो जाएगा 42,000 माइनस 90। 46,000 प्लस 90 मतलब हो गया four six zero, four six zero nine zero, ये हो गया ऊपर का रेंज, एंड लोअर रेंज तुम्हारा हो गया 41910। देखो तो चेक करो तो यही हो रहा है क्या, चेक करो तो यही हो रहा है क्या? मैंने इस रेंज में मैंने four one nine one zero, four one nine one zero से लेकर के 46090 में सेलर को प्रॉफिट है। यहां तक सबको समझ में आया यस और नो? पहले ये बताइए, यहां तक सबको समझ में आया यस और नो? फटाफट से बताइए, बताइए फटाफट से, सबको समझ में आया कि नहीं आया? यही तो आएगा ना, 42,000 का बेचा है, लेस 90 करेंगे तो 41910 ही आ रहा है। और ऊपर तरफ में जैसे क्या होगा, आ, ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट, ये तुम्हारा हो गया 42,000, ये तुम्हारा हो गया 46, ये तुम्हारा हो गया 44, तो ये वाला पॉइंट हो जाएगा 46090, उसके नीचे लॉस, और ये वाला हो जाएगा 41910, उसके नीचे लॉस। बोलो सब लोग, ठीक है ना? वेरी गुड। तो, अ, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास हम लोग करेंगे, अ, 19 तारीख को सुबह सेम टाइम 7:15, ठीक है। और उस दिन, अ, तुम लोग सब लैपटॉप लेके बैठना, उस दिन हम लोग ऑप्स्ट्रा में करेंगे, ठीक है। आज जैसे बेसिक सेवा करा दिया है, उस दिन हम लोग ऑप्स्ट्रा ऑप्शन एनालिटिक्स सॉफ्टवेयर में सारा सम को सॉल्व करेंगे, ठीक है। Thank you all of you. Revise करके आना उस क्लास में, और रिवीजन नोट सब लोग लेके बैठना।